भारत चीन सीमा पर सेना की टाइम मशीन अब चीन की हेकड़ी पर लगेगी लगाम। साल उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन की सबसे भयानक जंग उस वक्त के नेफा और आज के अरुणाचल प्रदेश के तवांग में लड़ी गई थी। उस वक्त भारत को आजाद हुए महज पंद्रह साल ही हुए थे। तब हम चीनी खतरे को भांप पाने में सफल नहीं थे। उसके बाद चीन की फितरत को ध्यान में रखकर भारत की तरफ से हर स्तर पर तैयारियों को तेज किया गया। इसी का नतीजा है कि चीन से लगते भारतीय इलाके में ऑल वेदर सड़कों और टनल का जाल बिछाने के लिए काम तेजी से किया गया और इस वक्त सेना ने ऐसी टनल तैयार की है जिससे मिनटों में चीन भारत सीमा पर पहुंचा जा सकता है। जी हां, मिनटों में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्ष भारद्वाज, आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. भारत चीन सीमा पर एक टनल बनाई गई है जिससे पहाड़ों की ऊंचाई पर आसानी से पहुंचा जा सकता है और ये टनल तवांग में सेना को आसानी से पहुंचा सकेगी, क्योंकि मौसम खराब होने से हेलीकॉप्टर भी उड़ान नहीं भर पाते थे और सेना के जवान पहाड़ों पर नहीं पहुंच पाते थे। लेकिन अब ऐसा हो सकेगा और इस टनल की वजह से होगा और इसका नाम है sela tunnel. इससे सेना का मूवमेंट तेज होगा और जरूरत पड़ने पर सैनिकों की तैनाती जल्द हो सकेगी, क्योंकि sela tunnel जिससे तवांग को हर मौसम में कनेक्टिविटी मिल जाएगी और तवांग में तेजी से सेना पहुंच पाएगी। दरअसल सीमा सड़क संगठन ने इस सुरंग को बनाने में आठ सौ पच्चीस करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जिसके बाद ये बनकर तैयार हो चुकी है। तवांग की सड़क, जहां दिसंबर दो हज़ार बाईस में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच झड़प हुई थी, अरुणाचल प्रदेश में लगभग चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित एक पहाड़ी दर्रे सेला से होकर गुजरती है, जहां तापमान कभी-कभी माइनस बीस डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है, यहां तक कि डीजल भी जम जाता है और इतनी भारी बर्फबारी होती है कि इससे गुजरना असंभव हो जाता है। लेकिन अब सभी मौसमों में चलने वाली सेला सुरंग के पूरा होने के साथ भारतीय सेना के पास असम के गुवाहाटी और तवांग के बीच साल भर का संपर्क होगा। सेला सुरंग वास्तव में दो सुरंगें हैं। सुरंगों को तेरह हजार एक सौ सोलह फीट पर पहाड़ों के बीचों बीच बनाया गया है, जिससे अरुणाचल के पश्चिम कामेंग जिले में तवांग और दिरांग के बीच की दूरी लगभग बारह किलोमीटर तक कम हो जाएगी, जिससे लगभग नब्बे मिनट की बचत होगी। सुरंग को ऐसा बनाया गया है ताकि इससे गुजरने वाले किसी भी तरह की घटना से बच सकें, क्योंकि इस सुरंग से सबसे ज्यादा सेना गुजरेगी। दरअसल इसके बारे में सीमा सड़क संगठन का कहना है कि सेला सुरंग भारत में शुरू की गई सबसे चुनौतीपूर्ण बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में से एक है। इसे नई ऑस्ट्रियाई सुरंग बनाने की विधि का उपयोग करके बनाया गया है और इस पर पचास से ज्यादा इंजीनियरों और आठ सौ चालक दल ने काम किया। पिछले जुलाई में बादल फटने के कारण आने वाली सड़कें दुर्गम हो जाने के बाद काम प्रभावित हुआ था। पिछले नवंबर में उत्तराखंड में सिलक्यारा सुरंग के गुफा में घुसने के बाद सेला सुरंग का तीसरे पक्ष का ऑडिट किया गया था और अब सुरंग उद्घाटन के लिए तैयार है।
क्योंकि ये सुरंग काफी जरूरी थी, इसलिए इसे बहुत तेजी से तैयार किया गया। क्योंकि दो हज़ार बीस और दो हज़ार बाईस के बीच पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के साथ सेना की झड़पों के बाद सर्दियों में सैनिकों, हथियारों को ले जाना पहाड़ी क्षेत्रों में काफी मुश्किल होता था, लेकिन अब सुरंग के जरिए ऐसा हो सकेगा। सेना ने हाल ही में जोरावर हल्के टैंकों को एल ए सी पर तैनात करने का आदेश दिया है, क्योंकि ये इलाका T ninety, T seventy two और अर्जुन जैसे मुख्य युद्धक टैंकों के लिए उपयुक्त नहीं है। जोरावर सीमा पर तेजी से तैनाती के लिए ऐसी सड़कों का उपयोग करने में सक्षम होगा। साथ ही इस सुरंग के जरिए आसानी से तवांग के एरिया में पहुंच जाएगा। फिलहाल इस सुरंग को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश को समर्पित करेंगे। ये कहा जा रहा है कि यह सुरंग अरुणाचल प्रदेश के लिए तो अहम है ही, साथ ही साथ ये भारतीय सेना के लिए बहुत मददगार साबित होगी और इस सुरंग के जरिए चीन की सीमा पर आर्मी मूवमेंट तेज होगा और भारत की ड्रैगन तक पहुंच और भी ज्यादा आसान हो जाएगी। और अगर ड्रैगन कोई भी चालाकी करने की कोशिश करेगा तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जा सकेगा। ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रहिए Shreshth Bharat.
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.